लोक सभा चुनाव के साथ वे और अंतिम चरण के लिए नॉमिनिशन की प्रक्रिया सुरू हो चुकी है इसमें पूर्वी उत्तर प्रदेश की वराटसी लोक सभा सीट पर अंतिम चरण में मतदान होना है इस सीट से भायरत्य चंता पार्टी के टिकट पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद चुनावी मैदान में है बता देगी प्रधान मंत्री मोधी वराड़सी से मौजूदा सांसद और बीजेपी उमीदवार है कॉंग्रेस ने यूपी पार्टी प्रमुख अज़राय को वराड़सी से मैदान में उतारा है पीए मोधी वराड़सी सीट से आज नॉमिनेशन करेंगे पीए मोधी के नॉमिनेशन को भव्वे और अतिहासिक बनाने के लिए बीजेपी और उसकी अगवाई करने वाले एंडिये ने पूरी ताकत जोग दी है पीए मोधी के नॉमिनेशन में बीजेपी के साथ ही एंडिये के कई कद्दावर नेता भी शामिल होंगे पीए मोधी ने वराडसी सीट से लोकसभा चुनाव का नामंकन दाखिल करने के लिए बेहदी शुब समय चुना है प्रधान मंत्री मोधी आज वराडसी लोकसभा शित्र से अपना नामंकन भनने से पहले गंगा नदी के किनारे दश्मा वेद घाट पर वैदिक मंत्रोचारन के साथ पूजा अर्चना वारती की इसके बाद पीए मोधी ठीक 11 बचकर 40 मिनट पर अपना नामंकन दाखिल करेंगे 14 मई को इस समय पर नामंकन दाखिल करने के पीछे एक विशेश कारण है सबसे पहले उन्होंने 14 मई को चुना क्योंकि इस दिन को गंगा सब्तमी के रूप में मनाया जाता है इसको हिंदु धर में बेहद ही पवित्र दिन माना जाता है वहीं आपको बता दें कि प्रधान मंत्री के इस मेगा शो में बीजेपी के दिगज वा एंडिये के नेता भी शामिल हो रहे है इसमें 12 राजिय के मुख्य मंत्री शामिल हो रहे है वरार्सी लोकसभा सीट से पियम मोदी तीसरी बार अपना नामंकन पत्र दाखिल करने जा रहे है पियम मोदी के नॉमिनेशन के लिए बीजेपी के कई दिगज नेता वरार्सी में है ग्रह मंत्री अमित शहा और रक्षा मंत्री राजनात सिंग भी पीए मोधी के नॉमिनेशन में शामिल होने पहुँच चुके हैं अपना दल की रध्यक्ष अनुप्रिया पटेल टीडीपी प्रामुक चंद्रबाबु नाइड्यू और सुहेल देभारत जंता पार्टी के अध्यक्ष आम प्रकाश राजबर यूपे के मुख्य मंत्री यूग यदितिनात उत्रखन के सीम पुशकर सिंग धामी मध्यप्रद आजवस्थान के सीम भजनलाजू शर्मा, अरसम के सीम हिमंत विश्वा सर्मा, हर्यारा के जायब सिंग सैनिंग, घौओा और सावन सिक्कम के सीम, प्रेम सिंग, तामंग, गोले और तिरप्रवा के सीम मडिक सहा भी मौझूद रह सकते है